पती-पत्नी के रिष्टे में थोड़ी बहुत नोग जुकतुल लगी ही रहती है। लेकिन कई पार ये छोटी-छोटी नोग जुक ही बड़े जगडे का रोप ले लेती है। और पती-पत्नी के बीच अकसर अन्बन रहने लगती है। अगर ये इस्तिती लंबे समय तक बनी रहे तो इसमें तनाव होना लाजमी है। इन सब अन्बन को खत्म कर दोनों के बीच प्रेम बढ़ाने के लिए जोटिश में कई उपाय है। इस सम्मंद में हजारी बाग स्थेत मापितामबरा जोटिश केंद्र के पंडित आशिश समर पार्ठिक बताते हैं कि पती-पत्नी में आपसी अन्बन होना बहताम है। इसके लिए जोटिश उपाय के पती-पत्नी को कुछ चीजों का अवश्य ध्यान देना चाहिए। इसमें सर्वप्रत्म है कि पती के प्रेम आदर में सर्वप्रत्म अधिकार पत्नी का होता है। वैसे ही पत्नी को अपने पत्नी से हमेशा आदर और प्रेम से बात करने चाहिए ताकि किसी भी प्रकार का आपसी अन्बन न हो दिखें पत्नी के संबंध में गहराई के लिए अगर हम चलें तो दोनों को ये ध्यान रखना है कि कौन सी बात पत्नी को तकलिफ देगी और कौन सी बात पती को तकलिफ देगा तो ये दोनों के बीच में देखा जाता है कि मैकसिमम जो पत्नी होती है उनकी एक रिक्वार्मेंट होता है कि मेरे पती का किसी और से चकर ना हो वो मेरे लिए माने हमें प्यार करें और ये बहुत असान है पती को ध्यान देना रह गया कि पती को पत्नी को मनाना है तो बहुत असान तरीका है कि आप जब कुछ भी खरित के दें जैसे आप एक साड़ी ही ला कर देंगे तो वो दीखेगा उनको कि हमारे पती दिये हैं और वो पहन के निकलती हैं तो बहुत मान रखता है और पत्नी के लिए मैं एक बात और कहूंगा कि आपका जो सजना आपका जो शिंगार है वो पती के लिए है आप जितना शिंगार करते हैं सजते हैं उससे पत्नी को कभी भी कोई तरह का एकसिडेंट या नुकसान नहीं होगा क्योंकि आप सती शात्तवान की कहानी म बहुत प्यार करती है जो अमराज भी ले जाने से रुखना पड़ा हूँ देखे इसमें जोतिस का कहां से एंगल है कि जो हमारा जोतिस में सब्तम भाव है बिबाह का घर वो किस एंगल किस चीट पे है उसके कौन से गरह खराब है कौन से गरह बढ़िया है वो माने रखता है पामिष्टी में अगर देखे तो पती-पती के जो रिखाएं हैं ब्यवाहिक रिखाएं आती हैं मुद्ध के मांट के पास तो उन्हें आपको देखना पड़ेगा कि वो कैसे है अगर गढ़बढ है तो उनको पाय भी करके चलिए और नहीं है तब तो सब कुछ सही होना चाहिए यह वीडियो जोतिश के द्वारा दीगे जानकारी के अनुसार बनाई गई है लोकल एटिन इसकी पुस्टिंग नहीं करता है